नमस्कार खबर मदर प्रदेश चतिसगर्ड में आप सभी का स्वागत है मैं हूँ आपके साथ रश्टे शुक्ला रुकर लेते हैं खबरों का इंदौर में नगरनेकाई चुनाफ के लिए 6 जुलाई को वोटिंग होने वाली है चुनाफ की तारीक नस्दीक है ऐसे में नेता दौतके लिए चुक्ज जबानी जंग जहा रही है इसी कड़ी में अद्र प्रदीश के कॉंग्रस प्रदीश सचिवरण राकेश सींघ यादव ने बीजेपी को आपकलिया राकेश सींघ यादव ने साथि शर्मा से आईए आपको सब्वाते हैं लिख्ता है तकलिफों में रहें और आज भी तकक्लिफों में रहें क्योंकि आज भी बीजेपी की Nag Full percept पत रहें उसका को में। प्त्रत पत्र बोलुगा। जो आखे नहीं थी, और गंदारी ने फिर पट्व बांद लीती, वही पुष्णु वित्र भार गो 150, गंदारी बनके पट्टी बान के शहर में घूम रहे हैं। से पार्षद रह चुके हैं और शेत्र में लगतार विकास करते रहें और आगे भी इसी तरीके से वो काम करते रहेंगे। साल पुराना एक स्कूल था जो उसके अंदर बाउंडरी नहीं थी उसके बाउंडरी बनवाई। उसके बाद में कबरस्तान की दिवार बनवाई। कई जगाँ पर जो रोड नहीं बने थे तो रोड बनवाई। नो करोड रुपे का भी एक रोड बन रहा है जो मरी माता से लेके एमली वजार में काम शुरू हो चुका है। कबर घरोड से जगाँ लोड खेडी के नव निर्वाच्वत सरपंच देवी लाल धाकड और विजजवें ने देड सो से ज़ादा कारिकरताओं के साथ बीजवें पी की सदसता ग्रहन की वहीं जोरान वधायक देवी लाल धाकर ने कारिकरताओं का भाश्पा परिवार में स्वागत किया आपको बता दे पियमोदी की नीती से प्रभावित होकर कॉंगेस कार करताओं ने बीजवें पी की सदसता ग्रहन की है। जब्पा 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 हुआ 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 है दो महिने की फ्री ट्रेनिंग दीज़ वा रही है मुंगेली से खबर आपको बता रहे हैं जुआ पर प्रिसाशन की तरफ से लगतार मदद कीज़वा रही है प्रिसाशन की तरफ से लगतार मदद कीज़वा रही है सेना भरती की तयारी कर रहे हैं युवा मुंगेली से खबर आपको बता रहे हैं प्रिसाशन की तरफ से लगतार मदद की तरफ से लगतार मदद की तरफ से लगतार मदद कीज़वा रहे हैं वही शिक्रवार को हुई अच्वानक बारिश से शहर के बोराई से बुढ़रा आंधी मांजवी नाला में बाड़ा गई जिससे प्रिसाशन की दावों की पोल खुल गई है जन जीवन पुरी तरीके से अस्तवेस हो चुका है ग्रामीडों का कहना है कि गाउफ में पुल बनाने की मांग को लेकर के जन प्रतिनीदी से लेकर जन दर्शन में शिकायत दे चुके हैं लेकिन अब तक पुल नहीं बन पाया जिसके कारण बारिश के दिनों में परिश्रानियों का सामना करना पड़ता है तो यह तस्वीरे आद देख सकते हैं जो आप पुल नहीं हो रही कि वचोसे लोगों को आने जाने में लगतार परिश्रानियों का सामना करना पड़ता है जन जोखिम में डाल कर इसी तरीके से लोग पानी से निकल के गुजरते हैं तो आप तस्वीरे देख सकते हैं कभी भी कोई भी बड़ा हाथसा यहां पर हो सकता है प्रिसार्शन के लापर वाई यहां पर साफ तोर पर देखी जवा सकती है जन जीवन पूरी तरीके से सवेस हो चुका है कई बार गुहार लगाई जा चुकी है कि आपर पुल का निर्मान करवा दिया जवाली कि नास तक समस्याओं को किसी ने नहीं सुना है और समस्या ज्वसकी तस बनी हुई है तो थोड़ी सी ही बार इश में आपर बार ज्यसी स्तिती पैदा हो जवाती है और इस बार ज्यसी स्तिती से निपटने के लिए ग्रामीडों की सुनने वाला कोई नहीं है उन्हें लगतार पानी से होकर ही गुजरना पड़ता है और जान हथेली पर लेकर के वो इस पानी से गुजरते हैं तस्वीरे भी आपको हम दिखा रहे हैं जवापर देखे आप नदी की तरीके से पानी ये बैर आए और इसी पानी से होकर के रोज लोग यहां से गुजरते हैं अपना काम करने के लिए जवाते हैं तो इन परिशानियों को कब दूर किया जवाएगा आखिरकार कब यहां पर पुल बनाया जवाएगा इसका जवाब किसी के पास नहीं है लेकिन कई बार प्रिसाशन से गुखार लगाई जा चुकी है वन्शेत्रों का हाल इसी तरीके से हर बारिश में होता है बारिश की वज़े से नदी नालों में बार जैसे हालात हो जवाते हैं लोग जान जोखिम में डाल करके पानी के तेज बहाव में रास्ते को पार करते हैं तो आप देखिए किस तरीके से लोग रास्ते को पार करते हुए नजर आ रहे हैं आपको और कभी भी किसी की भी जवान जा सकते, इस पानी में वो बैस सकते, छोटे-छोटे बच्चों की जवान को यहां पर खत्रा लगतार सताया रहता है, लेकिन उसके बाद भी सुनने वाला इनकी कोई नहीं है, प्रिसाशन से कई बार गुहार लगाई जा चुकी है, लेकिन तो आईए हम जानते हैं, जो बाढ़ हाने वाले छेत्र है, हर साल उसके लिए तैरी की जाती है, इस साल भी पूरी तैरी की जा चुकी है, तरसी लेवल पर कंट्रोल में सापेत है, और नद्जो की किनारे के हम लोग 77 ग्राम को हमने चिनित कर लिया है, जहां बाढ़ हाने क जाती है, तो वो सबके भी कारवाही कर लिए गई है, साथी साथ बारिज को दिश्टी करता वर्साजनत बीमारियों से या फिर शांप अगरा की हमारी बढ़ जाती है, उसके लिए फिर स्वास्विभाब को भी नद्जो कर दिया गया है, तो आई है, राजना कांफ के डों से लगाए गए, सभी आरोपों को बे बुनियाद बताया, और अपनी पतनी पर उनकी राजनीतिक और समाजिक छवी को धुमिल करने का आरोप लगाया, उन्होंने कहा कि उनकी पतनी संगीता भारती, उनके दोनों बच्चे और उनकी 90 साल की बुजर्ग मा के साथ दुर्व वभार करती है, आपको बता दें, पोर वधायक है, राम जी भारती ने कोर्ट में तलाद के लिए अरजी दी है, वहीं उनके दोनों बेटे ने अपने पिता के साथ रहने का फैसला लिया है, डोंगर गर वधान सभर से वधायक रहे, राम जी भारती ने प्रस कांफरेंस कर और अपनी पत्नी पर उन्होंने गंभीर आरोप लगाए हैं पत्नी पर छवी को बिगारने का आरोप भी लगाए गया इसी के साथ आपको बता दे राम जी के दोनों बेटे उन्हीं के साथ रहने का फैसला यहां पर ले रहे हैं और उन्होंने तलाक की अरजवी भी लगा चवी बिगाणने के आरोप याँ पर लगाए गए हैं कोट में दे रखी है तलाग की अरज़ी और प्रेस कॉंफरेंस करते उन्होंने ये जवानकारी सभी को दी है पूर्व मले राम जी भारती ने प्रेस कॉंफरेंस करी पत्नी पर चवी बिगाणने के याँ पर आरोप लगाए गए पत्नी से परिश्रान है पूर्व वधायक कोट में तलाग की अरज़ी भी उन्होंने दे रखी है तो पत्नी से परिश्रान पूर्व वधायक ने पत्नी पर चवी बिगाणने के या रोप लगाए है पर चवी बिगाए है कि याँ के साथ उन्होंने मार पर की चाहिका उन्होंने मिला से निखाल दिया बच्चों को लोग परदाड़ित करना जो हाथ मार उसी से केक्के मार देना इस तब सारे चीज़ को हम जलते रहे तुकी राजनिती का और एकती रहे लगातारा पूस्ट हो रहता है अब सुरू में अब लोग घर में समाया खबर धामंतरी से हेजवाई स्कूल टीचर्स की मांग को लेकर चात्रों और उनके पैरेंट्स ने विरोध प्रदर्श्वन किया स्कूल में टीचर्स की कमी के च्वलते बच्चों के भविश्च के साथ खिलवार हो रहा है इस मामने को लेकर के शाला प्रबंधन समीती के साथ स्कूली बच्चों ने स्कूल के में गेट पर ताला लगा कर चम कर नारे बाजी की वही साश्किय मादमी की स्कूल के प्रबंधन समीती के अध्यक्ष बलदेव राम ने कहा कि कई बार शिकायत के बाद भी यहां पर सिक्षिकों की कमी को पूरा नहीं किया गया है तो आपको बताते छोले बच्चों की पढ़ाई ऐसे में बादित हो रही है स्कूल में टीचर्स की कमी के वज़ो से बच्चों को पढ़ाई करने में परिश्रानियों का सामना करना पढ़ रहा है जोहां स्कूल टीचर्स की मांग को ले करके सात्रों और उनके पैरेंट्स है विरोध पदर्शन किया है स्कूल में टीचर्स की कमी के चुलते बच्चे के भविश के साथ भी खिलवार हो रहा है इस मामले को ले करके श्राला प्रबंधन समीती के साथ स्कूली बच्चों ने स्कूल की मेन गेट पर ताला लगा कर जमकर नारे बाजी की है तस्वीरे भी आद देख सकते हैं जो आपर बच्चों का इस समय पढ़ाई का समय है लेकिन बच्चों यहाँ पर प्रदर्शन करते हुए नजर आ रहे हैं इनका समय भी बरबाद हो रहा है इनका भविश भी आम पर बरबाद हो रहा है ऐसे में कई बार टीचर्स की कमी पूरी करने की मांग उठाई गई है लेकिन आज तक इस मामले पर किसी ने संग्यान लेना जरूरी नहीं समझा है है novamente की खंुल लेना छेतर गयुअ मनेता मीडेशन जरू है गप्लeszTube सिपीजिया है इनका समय व्यद़ने खाल कोईए आज कहिए खाल कुेड़ा है पुरिज़ाओ, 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 बेताल हसा, खुरिज़ाओ, राजिस्तान के उधैपुर में हुए हत्याकान का विरोध जुहाँ पुरिदीश भर में किया जुआ रहा है, वहीं चपतिस गड़ में भी विश्व हिंदू परिशद और मरवाही में सुबा से ही बाजार बंद हैं और सड़ के खाली रहें। केवल आपात काली दवा की दुकाने और डेरी समेत आवश्चक सेवाई खुली रहें। खास बात ये रही कि जोरान पुलिस प्रिसाशन में पूरी तरीके से मुस्तैद दिखाई दिया। ये तस्वीरे आप देख सकते हैं जो आँ पर मरवाही में बंद का असर साफ तोर पर देखने को मिल रहा है लेकिन पुलिस भी याँ पर पुरी तरीके से मुस्तैद नजर आ रही है। उदैपुर में हुआ हत्याकान का विरोध हर जगे की अज़वारा है। इसी के साथ मरवाही में भी इसका जमकर विरोध हुआ है और दोश्यों को सक्ट से सक्ट सच्वा देनी की मांग करते हुए बजवरंग दल के लोगों ने बंद का ऐलान किया था जिसका साफ असर आप इन तस्विरों में देख सकते हैं। तो मेडिकल स्टोर को छोड़ करके और डेरी को छोड़ करके पूरा मार्केट यहां पर बंद किया गया है। वहीं 36 गड़ में भी विश्व हिंदू परिशद और बजवरंग दल ने इस पर नाराजगी जाहिर किया है। तो अब यह जो विरोध की आग है वो 36 गड़ तक पहुँच चुकी है। जो आप बंद का साफ तोर पर असर आप इन तस्विरों में देख सकते हैं। कुछ जरूरी सेवाओं को छोड़ करके पूरे बाजार को बंद कर दिया गया। बजवरंग दल के लोगों ने और विश्व हिंदू परिशद की तरफ से नाराजगी जाहिर करते हुए बंद का एलान किया गया था। जिसका खासा असर देख्वियों को मिल रहा है। लेकिन पिसाशन भी आपर पूरी तरीके से मुस्तैद नजर आया है। जैसा कि आप भली भाती परचित हैं जुदीत है आपको यह जो पूरे भारत देश में जिस हिसाब से आतंकियों का जो खेल चल रहा है। क्या ट्रेन जलाना पत्थर बाजी करना और जैसा कि अभी ताजा जो है कनहिया लाल के साथ उसका साथ बार बार करके उसका गला काटना और टोटल उसके शरीर में पूरे 26 वार थे। इससे ही अंदाज लगा सकते हैं कि गौस मुहम्मद और रियाज मुहम्मद रियाज निश्ची थी इनके द्वारा जो है एक बहुत बड़ा सरगना है बहुत ही बड़ा आतंगवादी संगठान है और पूरा भारत देश जयो द्वेलित है। अगर भारत देश में इस टाइप के लोगर अभी रहेंगे और तो पता नहीं क्या इसी बनेगी। और ऐसे लोगों को भारत देश में रहने का कोई अधिकार ही नहीं है। चेंबर अफ्कामर्स की घोषडा के बाद व्यापार संग मरवाही के सभी सदस्यों ने भी बंद का हवान किया। और इसे सफल बनाने में अपनी महत्पून भूमिकार निभाई। और हम प्रसासन से मांग करेंगे कि उदैपूर में कोई हटना में जो भी दोसी हैं उने करें। राइगर में पुलिस के स्पेशल टीम को बड़ी सफल ताहत लगी। पुलिस ने लोन दिलाने के नाम पर ठगी करने वाले दो आरोपियों को गिरफतार किया। पुलिस ने ये काम्याबी आसिल किया। मितीश ने बीटक की पढ़ाई भी की है जो की लेबर किस्म के लोगों के नाम से जारी सिम का यूज करके ठगी करता था। आरोपे की 2019 में उसने एक सिक्षक से 29 रुपए ठग लिये थे। पेड़ेत सिक्षक की शिकायत की आधार पर कारवाई करते हुए पुलिस ने भी काम्याबी हासिल की है। आर्ट लाग और दीस लाग का लोन जीरो परसेंट ब्याजदर पर मिल जाएगा उसको जरुत भी थी। अपनी एक टीम जिसमें खरसिया चौकी परवारी गौतम, कापू परवारी पैकरा और उनके साथ में साइबर के कुछ लोग गाजियाबद भेजे गए। जिसमें उन्होंने काफी मेहनत करके उसका पता लगाया, वहांकी लोकल पुलिस से सहयोग भी लिया और वहां पर फ वाराय की सरपूर के रहने वाले दो रहागिरों से बदमाशों ने चाकू की नोक पर लूट की वारदात को अंजवाम दिया था, इतना ही नहीं पैसे नहीं देने पर बदमाशों ने पीडित को पुरी तरीके से चाकू से घायल कर दिया था, गडना की जवानकारी मिलते ही मौके पर पहुची पुलिस ने घायलों को अस्पताल में भरती कराया वहीं अब पुलिस ने मामले की जाच शुरू करते हुए चार आरोपियों को ग्रफतार किया और उनके पास से पुलिस ने बारा सो रुपए और बाइक भी जवक्त की है डोंगरगर पुलिस को बड़ी सफलता आद लगी पुलिस ने लूट की वारदात को अंजवाम देने वाले चार आरोपियों को ग्रफतार कर लिया है आपको बताते च्वल ने बताय जवार आए कि सिरपूर के रहने वाले दो रहागिरों में से बदमाशों ने च्शाकों की नोग पर लूट की वारदात को अंजवाम दिया था इतना है नहीं पैसे नहीं देने पर बदमाशों ने पीरिट को बुरी तरीके से च्शाकों से घायल भी कर दिया था तो यहाँ पर बड़ी काम्याबी हात लगी है पुलिस ने आरोपियों को गिरिफ्तार कर लिया है मुबिर से सुचना मिला कि आरोपिय गड़ किसी एक जगा पर शोगे हुए है ग्रेन लेल एक लॉज है नुगरगड में वहाँ पर दवीज देगे जहां आरोपियों को हिराशत में लिया गया आरोपियों में एक मुख्य अभ्यूक्त है देवेंगर बर्मा और तीन अफचारी बालग है जिन्हें विधीवत हिराशत में लिया गया पर दवीज देगे जहां लिया ना कि पुलस के बल बूते पर आदिवासियों की आवास को दबाना चुआए पताए जबाराई कि छतिसगड के इतिहास में बस्तर का ये सिलगेर आंदोलन सबसे बड़ा आंदोलन है इस आंदोलन में वीजापूर और सुकमा जले के सरहत पर हजारों की संख्या में आदिवासी ग्रामेड आंदोलन कर रहे हैं तो बीजेपी प्रवक्ता की सरकार को नसीहत सिलगेर आंदोलन पर बीजेपी का बयान सरकार दे इस पर ध्यान ग्रामेडों की समस्याओं का जल से जल समाधान की आजवाई क्योंकि यह आंदोलन सबसे बड़ा आंदोलन बन चुका है सिलगेर आंदोलन पर बीजेपी गबयान सामने आएं ग्रामेडों की समस्याओं का जबल से जल समाधान की आजवाई ना की पुलिस बल का इस्तमाल करके आदिवासियों की आवास को दबाये जवाई तो यह नसीयत यहाँ पर दी गई है सिलगेर आंदोलन को लेकर के वहाँ पर सरकार को चाहिए कि वहाँ पर जाकर के उनसे चर्चा करे और जिस तरीके से वो क्रमबत तरीके से उनका आंदोलन चल रहा है और जिस तरीके से वहाँ पर चार लोगों की मृति हुए तिन की पहले हुई थी और एक की बात में मृति हुए तो कहीं न कहीं से उन छेत्रों में फुरच्छा और इस तिको बहाल करना है तो सरकार को पहल करनी चाहिए और समय समय पर भार्ची जनता पाटी ने इस विशाय को वहाँ पर रखा भी हम लोगों ने एक संभाग इस तरका यहाँ 36 गड के दंतेवाडा जिले की रहने वाली एक्स रोडीज निहारीका तिवारी को गला काटने की धमकी मिली दर इसल उन्होंने इंस्टाग्राम पर उदैपुरी की घटना की निंदा की थी जिसके बाद मश्यूर रियालिटी टीवी शो रोडीज की एक्स कंस्टेंटन निहारीका तिवारी को लगतार धम क्या मिल रही है धमकी मिलने के बाद एक्स रोडीज निहारीका ने एक वीडियो पोस्ट करते हुए कहा कि उन्होंने अपनी बात रखी है उन्होंने कुछ गलत नहीं का उन्होंने नुपुर शर्मा का पक्ष नहीं लिया सिर्फ उदैपुर में जो तरीके की हत्या हुई है उसका उन्होंने विरोध किया है तो आपको बता दे, एक्स कंटेंस्टेंट निहारिका को जान से मानने की धमकी दी गई है और उसके बाद उन्होंने एक वीडियो भी शेयर किया और उन्होंने साफ तोर पर ये कहा कि उन्होंने नोपुर्ट शर्मा का समर्थन नहीं किया है पुलिस महानिरिक्षक बस्तर रेंज सुन्दर राज पी और पुलिस महानिरिक्षक कमलोचन कश्यप के दिशा नर्देश में शेत्र में माववादियों उन्मोलन अभियान चलाए जा रहा है जिसके तहत गंगालू एरिया कमिटी के प्लाट्टू नमबर बारा की सदस्या ने पुलिस के सामने आत्म समर्पन किया बताया जवारा कि माववादियों की खोखली विच्वारधारा जीवन श्याली भेद बावपून वैवार और प्रतार्णा से तंगागर प्लाट्टू नमबर बारा की सदस्या ने आत्म समर्पन कर दिया है जीला प्रसासन के ओर से किया जा रहा है जीला प्रसासन के द्वारा साइनिक पिनाईवल की पुलिस में वान पाल में अन्य जो भी विभाद के निकलता है इसमें इन बच्चों को उस योग के बनाया जा रहा है जिसमें अपना सभागी बने और अपने भविस्य को उच्छा के गुड़ मात्मक विकास पर जोड़ दिया है चात्र चात्राओं में सिक्षा के लिए रुच्छी पैदा करने की दिशा में गौरेला पेंडरा मरवाही के हाई स्कूल में नैसा 2022 तेस कश्यो बारम किया इस साल 36 गर बोर्ड में 100% पाट करम को लागू किया गया तो में चात्रों के बहतर रिजल्ट के लिए सिक्षकों ने भी पूरी तरीके से कमर कस ली है इस्कूल में अंग्रेजी के लेक्चुरर स्मार्ट क्लासिस के ज़र ये चात्रों को पढ़ा रहे है जिसका फाइदा चात्रों को मिल रहा है मैं चात्र भी रुची के साथ पढ़ते वे नजर आ रहे है यहां मैं महिने से सासन के और से आप प्रोजेक्टर लेप्टा प्रोवाइट किया गया है और यह हम लोग के बड़ी खूशी के बात है और बड़ी है रिसन यह है कि हमारी जो कंटेंट होते हैAN जिस्शिस हमारे पार्टिकल तक से मित होता है हमारे भूक टक की रहते हैं लेकिन हम एक्स्टा नॉलेट के लिए हम लोग की बड़ी बीकत होती है तो लेक्टाप आने से का प्रोजेक्टर आने से हम जो नए-ने एनिमेटेट वीडियो बना रहे हैं और पॉइंट यूज़ कर रहे हैं और आइडियो यूडियो का यूज़ कर रहे है खबर मादप्रदेश अतिसगर में फिलाल के लिए इतना ही देखते रही है हर खबर नमस का यूज़ सकार